सब्सक्राइब करिए Mantu Online चैनल को mobile internet online technology video सबसे पहले पाने के लिए और दबाइए बेल आइकन को।
hello दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से एक नए वीडियो के साथ। आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूं क्रेडिट स्कोर क्या है और क्रेडिट स्कोर को अपने फ़ोन से कैसे चेक कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि क्रेडिट स्कोर क्या है। क्रेडिट स्कोर हम जब मान लीजिए कोई भी मोबाइल या फिर लैपटॉप या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, चलिए टीवी, फ्रिज या कुछ भी हो, अगर हम उसको किस्त पर लेते हैं, चाहे मैंने फाइनेंस पे, चाहे फाइनेंस पे लेते हैं, अगर आप उसका टाइम टू टाइम पेमेंट करते हैं, रिपेमेंट करते हैं, अगर आपने टाइम टाइम पे किस्त उसकी भर रहे हैं तो उससे एक स्कोर जनरेट होता है, उसी को हम क्रेडिट स्कोर बोलते हैं। वो क्रेडिट स्कोर आपको नेक्स्ट कोई चीज़ फाइनेंस कराएंगे, मान लीजिए एक चीज़ आपने किस्त पर लिया, चाहे मैंने कोई भी एक मोबाइल लिया, उसका मैंने टाइम टू टाइम रीपेमेंट कर दिया, टाइम टू टाइम मैंने उसकी किस्त भर दी, कोई भी कभी भी कोई लेट नहीं किया, तो उससे एक मेरा स्कोर जनरेट हो गया। उससे क्या होगा कि आगे मैं चाहे कोई भी चीज़ खरीदूं या फाइनेंस पे कोई भी चीज़ लूं तो उस पर बहुत जल्दी मुझे मिल जाएगा, कोई तरह की दिक्कत नहीं आएगी। अगर मैं कोई नेक्स्ट लोन भी लेने जा रहा हूं कहीं से, तो मेरे क्रेडिट स्कोर को देख के मुझे जल्द ही लोन प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो बस मैं आपको इसी के बारे में आज बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले करूँगा आप लोगों से एक रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक Mantu Online चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ में कमेंट और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो।
मोबाइल से क्रेडिट स्कोर चेक करने के लिए सबसे पहले आना है आपको अपने प्ले स्टोर में। चलिए मैं यहाँ पर प्ले स्टोर में आ जाता हूँ और यहाँ पर आपको सर्च बार में टैप करना है पैसा बाज़ार। यहाँ पर देखिए मैंने पैसा बाज़ार सर्च किया हुआ है पहले से और यहाँ पर ये ऐप आएगी खुल के, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखा है इसलिए यहाँ पर ओपन आ रहा है। तो चलिए मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ आप लोग को। देखिए ये ओपन हो रहा है, थोड़ा हमें वेट कर लेना है। देखिए ये कुछ इस तरह से खुलेगा और यहाँ पर हमें थोड़ा वेट कर लेना है। यहाँ पर हमें कुछ अपनी पर्सनल डिटेल डालनी है, तो चलिए मैं यहाँ पर अपना पर्सनल डिटेल डाल लेता हूँ। यहाँ पर मैं अपनी डिटेल डाल के आपको बता देता हूँ।
देखिए यहाँ पर मैंने अपनी पूरी पर्सनल डिटेल डाल ली। अब यहाँ से हमें देखिए लोडिंग हो रहा है। डिटेल डाल के कंटिन्यू करने के बाद आपको कुछ इस तरह से विंडो खुल के सामने आएगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मेरा CIBIL Score दिखा रहा है पाँच सात सौ छप्पन दिखा रहा है। यहाँ पर मैं ऑफ़र पे क्लिक कर लेता हूँ। देखिए ये ऑफ़र पे क्लिक करने के बाद देखिए कुछ इस तरह से विंडो खुल के आई है। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा नाम लिखा हुआ है और ये जो मेरा क्रेडिट स्कोर है, जो लास्ट चेंज जब तक ये बढ़ता घटता रहता है, जैसे हम कोई चीज़ फाइनेंस कराते हैं तो वो उसमें अगर कोई दिक्कत आ जाती है या फिर हम लेट पेमेंट करते हैं तो ये घटता बढ़ता रहता है। देखिए अभी मैंने टाइम टू टाइम पेमेंट करी हुई है तो मेरा सात सौ छप्पन है। यहाँ पर देखिए इक्कीस फरवरी तक का दिखा रहा है। यहाँ पर यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पर तीन सौ, अगर तीन सौ तो बहुत ही कम है और यहाँ से सात सौ छप्पन तक है मेरा, तो समझ लीजिए मेरे चांस ज़्यादा हैं कि मैं कई चीज़ ले सकता हूँ और नौ सौ तक लास्ट होता है ये। यहाँ पर और मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर क्या क्या चीज़ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मुझे जो, यहाँ पर देखिए जो मुझे अभी ऑफ़र है, यहाँ पर अलग अलग आपके ऑफ़र शो करेंगे अगर आप भी चेक करोगे तो। और यहाँ पर अगर मैं नीचे आता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मेरा अकाउंट है, यहाँ पर पेमेंट हिस्टोरी लिखा हुआ है। यहाँ पर मैंने कहाँ कहाँ से लोन लिया होगा और जो भी मैंने चीज़ फाइनेंस कराई होगी यहाँ पूरी डिटेल आती है। तो ये मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ, थोड़ा वेट कर लेते हैं। देखिए ये आ गया। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा है your payment history is good. देखिए यहाँ पर मेरा लिखा हुआ है, यहाँ मैंने ये सारी कंपनियों से लोन लिया हुआ था और यहाँ पर मेरा सारा यहाँ पर देख सकते हैं सब क्लोज हो चुका है। तो ये सारा मेरा बंद हो चुका है। यहाँ से मैंने चीज़ें फाइनेंस कराई थी। ये जो मैं मोबाइल से वीडियो बना रहा हूँ ये भी मैंने मोबाइल फाइनेंस कराया था। तो बस ये आप देख सकते हैं, यहाँ से ये फिर से मैं बैक आ जाता हूँ और यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ये एक ईयर का मेरा दिखाया जो पेमेंट रिपोर्ट था। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अकाउंट शो कर रहा है टोटल सेवन अकाउंट शो। मतलब अगर आप पहले लेते हैं कुछ दिन तक वो शो करता है, अगर किसी चीज़ से आप फाइनेंस कराते हैं तो आपको थोड़े दिन के बाद जब वो सिविल को रिपोर्ट कर देता है तो वो क्लोज बंद कर दिया जाता है वो अकाउंट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, बस इस तरह से आप बहुत ही आसानी से आप अपना क्रेडिट स्कोर चेक कर सकते हैं। आप चाहे तो यहाँ से अपने रिपोर्ट को डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ पर डाउनलोड रिपोर्ट पे आप क्लिक करेंगे तो ये आपका डाउनलोड हो जाएगा। तो बस बहुत ही आसानी से आपने देखा कि मैंने क्रेडिट स्कोर चेक कैसे किया। आप भी बहुत आसानी से कर सकते हैं। अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना, बाय। और।